हेलो एवरीबन इस लेक्षर स्टार्ट करने चाह रहे हैं हम तो यह प्रॉब्लम्स दिये थे मैंने आप लोगों के सॉल्व हो गये हैं काक्ट मिस्स कर दिये हो शायद हम तो रिस्पॉंड करिए अगर सॉल्व कर लिया है आ रहा है तो हम आगे पढ़ाएं अधरवाज बताएं इसको एनिवन हाँ हलो यह सब सॉल्व हो गया है आप लोग का इतने ही दिया था मैंने कि इतना ही दिया था कि कोई और भी दिया था कॉपर लीदियम वोला यह था ठीक है तो हम जल्दी से इसको बता देते हैं सब एक बाद देखे यह समझ में आ रहा है यहां पर है हम यूज कर रहे हैं ठीक है कार्बोनील के जो बगलवारा कार्बन है वहां पर हाइड्रोजन एप्स्ट्राइट करेगा कार्बन एंग बनाएगा इतना तो सबको समझ में आ रहा होगा स्टेप बाई स्टेप काम यहां समझ में आ रहा है ठीक है यहां माइनस चार्ज डेवलप होगा हाइड्रोजन एप्स्ट्राइट करेगा एल्डिये एक बेस है डूसरा यह रेखिए यह आपका क्या है यह आपका एलाई ब्रॉमाइड है यह ब्रॉमाइड ऐसे निकल जाएगा तो यहां पॉजि क्या होगा एस इपिएच पहले से दिया है इस जगए पर आपका यह अटाइट हो जाएगा ठीक है यह समझ में आ रहा होगा सबको एल्डिये ने क्या किया यहां नेगटिव चार्ट आया है इस पे और सेकेंड इस्टेप में आपका इलेक्ट्रोफाइल इस जगए पर अटाइक किया इस तरीके से थार्ड इस्टेप में क्या हो रहा है एस्टू और यूस करते हैं तो हमार क्या होता है एसी जो हो है एसी पीएज का जो एसी है वो ऑक्सिडाइज करके फर्दर एलिमिनेट हो जाता है ठीक है तो इसके बाद जो आएगा देखिए चाहे तो इसको हम स्ट्यूर के मिस्ट्री भी दिखा सकते हैं कुछ इस तरीके से कि यह हमारा अबाफ दे प्लेन हो होगा ठीक है तो हमारा ऐसी पीएज और हैडोजन यहां निकल जाएगा और जो प्रॉड़क्त बनेगा वो यह बनेगा ठीक है समझ में आ रहा है आप लोगों को यहां मैंने सब बस इतना ही बना के दिखा रही हूं मैं जहां पे रियक्शन होना है बाकि पीछे वाला आप लोग बना लीजिएगा तो यह आपका इसका प्रॉड़क्त बनेगा यहां पे डबल बॉन्ड हो जाए इस जगर पर आपका यह अप्सट्यूंट लगा हुआ है इसमें आते हैं फ्सकुशन में इस कोशन में देखिए इस में भी वही काम हो रहा है यूज हो रहा है यह हमारा यहां इनोलेट बनाएगा श्यक्व है नेक्स में क्या है पीछ सी एसी पीछ यानि कि एसी पीछ इस पर अटाइक कर लेगा ठीक है तो क्या बनेगा देखिए यहां पर आपका S E P H आ जाएगा ठीक है फिर देखिए next step में क्या हो रायाँ अपका फिर से LD ए है फिर से हमारा LD ए यूज हो रहा है फिर से LD ए यूज होगा यहां पर एक और hydrogen है तो यहां पर फिर से minus charge आएगा और फिर next step में हमने फिरलेक्टरो फाइल लिया है MEI, यानि कि ME जाके उस position पे attack कर जाएगा, तो अगर हमारा ये ACPS above the plane attack हुआ है, ठीक है, तो ये MEI जो है वो आपका below the plane लग जाएगा, ये तो इतना तो समझ में आ रहा है सबको, क्या हो रहा है, कार्बोनिल के बंगल में देखिए, दो hydrogen है, एक बार LDA hydrogen abstract करके inolate form करता है, तो SEPH attack कर रहा है, ठीक है, above the plane attack कर रहा है वो, second फिर से LDA यूज किया, फिर से inolate बनेगा और फिर से आपका जो दूसरा है वो lower the plane में attack करके ये चीज़ बनेगा, ये MEI बनी गया, अब next step में क्या है हमारा H2O2 use हो रहा है, H2O2 use हो रहा है, इसका मतलब कि SEPH और hydrogen को निकलना है, और वहां, कहां, जहां से निकलेंगे दोनों, वहां double bond लग जाएगा, है न, लेकिन एक चीज़ इसमें ध्यान दीजिए, ये SEPH आपका above the plane है, और इसके बगल में जो hydrogen है, जिसको आप सोचेंगे कि निकालना है, वह आपका below the plane है, और क्योंकि हमने कहा कि SEPH को निकलने के लिए हमें same plane, same symmetry की जरूवत होती है, तो ये जो hydrogen lower plane पे है, ये ना निकलनके आपका, ये जो ME है, ME मतलब क्या है, ME मतलब CS3 है, ठीक है, तो ये इस कार्बन का SEPH की बगल में, अगर ये alpha है, तो ये क्या हो गया, ये beta carbon हो गया, ये beta carbon का जो hydrogen है, वो lower plane पे है, SEPH हमारा above the plane है, तो ये नहीं निकलेंगे, बलकि ये भी आपका beta carbon है, है ना, और इस beta carbon का, क्योंकि तीनों ही hydrogen सेम है, इसमें कोई करेल्टी वाली बास नहीं है, कि कौन सा उपर है, कौन सा नीचे है, तो इसमें का hydrogen आपका है, eliminate होगा, with SEPH, ठीक है, तो ये H2O2 से आपका ये double bond O हो जाएगा, और further eliminate होके, जो यहाँ product बनेगा, वो बनेगा double bond, ठीक है, ये H निकलेगा और यहाँ पर double bond लग जाएगा, तो ये आपका product बनेगा, सब को समझ में आ रहा है, बिलकुल यही चीज, इसी तरीके से जो ये वाला question है, same to same वैसे ही है, बस इसमें क्या है, देखिए, उल्टा हो गया है, इस case में पहले SEPH ने attack किया था, और इस case में पहले MEI attack करेगा, है ना, और दूसरे case में आपका SEPH attack करेगा, तो जड़ा देखिए, बहुत interesting question है ये, पहले case में LDA है, LDA carbonil के पगल में inolate बनाएगा, है ना, फिर MEI इस जग़ा पर attack करेगा, MEI attack करेगा, hydrogen lower plane पर है, तो MEI आपका above the plane attack कर दिया, ये देखिए, second case में फिर से हमारा यहाँ inolate बनेगा इस जग़ा पर, क्योंकि यहाँ पर एक hydrogen बचा हुआ है, फिर से inolate बनेगा, और फिर second phase में आपका SEPH, यहाँ पर वो भी lower plane attack करेगा, ठीक है, फिर देखिए, हम H2O चो यूज़ कर रहे है, फिर से हमारा यह selenium oxidize करेगा, और इस बार, इस बार, यह भी बीटा है, और यह भी बीटा कार्बन है, तो इस बार, इस case में, इसका hydrogen ना जाके, यह hydrogen मूज़ होगा, क्योंकि यह दोनों आपके, same plane में हैं, lower plane में हैं, तो इस case में आपका जो product बनेगा, वो कुछ ऐसा बनेगा, तो कितना अंतर है, देखिए, दोनों के product के formation में बिल्कुल अंतर हो जा रहा है, सब्सेट वही है, फिर भी देखिए, दोनों के product different बन रहे हैं, फरक क्यों इतना है, कि पहली बार में हमने CPS का attack करवा दिया, तो तो आपका वो hydrogen के opposite attack किया, hydrogen lower plane में है, तो वो above the plane attack किया, तो इनके symmetry, इनका जो planarity है, वो different हो गया, तो ये खुद ना निकाल के, बादल वाले carbon का hydrogen यहां से निकाला, इस case में देखिए, इस case में ऐसा नहीं है, इस case में पहले methyl ने attack किया, second step में हमारा ICPH attack कर रहा है तो इन दोनों hydrogen का और ICPH का जो plane है, वो same हो जा रहा है, तो इस case में हमारा, ये hydrogen move हो के, ये product बना रहा है, सब को clear है, इतना, now this one, जैसे हम लोगोंने grignard region पढ़ा है ना, CS3MGBR, grignard region के अब क्या काम होता है, grignard region जो आपका है, वो 1-2 addition करता है, और 1-4 addition करता है, 1-2 addition मतलब की सीधे C rebel bond O पे attack करना, ठीक है, कहीं पे अगर, alpha, beta, unsatuted जैसी moiety है अगर आपके पास, तो अगर, मान लिजे, grignard region के हम बात करें, अगर, अगर grignard region आपका, ये है grignard region, ठीक है, grignard region इसमें attack करेगा तो, अगर यहां attack करता है, तो इसको हम 1-2 attack बोलते हैं, ठ ठीक है, अगर ऐसे attack होता है, तो इसको हम 1-2 attack कहते हैं, अगर यहां पे, इस position पे attack करता है, तो हम उसको कहते हैं, 1-4 attack, बात समझ में आ रही है, तो grignard region जो अपना एक है, वो एक ऐसा region है, जो की दोनों ही जगे attack कर सकता है, 1-4 पे भी, 1-2 पे भी, ठीक है, लेकिन उसमें हम जब copper bromide या copper chloride यह उस कर दे, तो हम केवल और केवल 1-4 पे ही attack करता है, देखे, इसका भी एक reason है, क्या reason है, इसका यह reason है, जो CO है, आप लोगोंने hard, hard base, soft base, यह कभी पढ़ा होगा, hard point क्या जैसे कि, यह जो carbon है, यह सीदे CO से जुड़ा हुआ है, तो अगर इस तरीके से bond यहां break करेगा, C plus और O minus जब बनेगा, तो क्योंकि इसके आगे बहुत electro negative group लगा है O, तो यह जो positive का जो इसमें concentration है, वो बहुत जादा होगा, तो carbon के size बहुत छोटी हो जाएगी, उसको हम कहेंगे hard, this center is very hard, तेक है, और इस case में देखिए, क्योंकि इस case में कैसे होता है, यहां ऐसे होता है, तो यह bond यहां चला जाता है, और इस जगर पे attack होता है, तो क्योंकि यह CC bond है, यहां कोई ऐसा electron withdrawing group नहीं लगा है, कि आपका जो positive center generate होगा, वो काफी concentrated होगा, तो इस case में जो positive generate होता है, वो इतना hard में होता जितना की CO का जो C होता है, बात समझ में आ रह soft की theory होती है, hardness के लिए आप, जो charge है, जिसके अधर positive charge की बात कर रहे है, उसका concentration काफी जादा होना चाहिए, size बहुत छोटी होनी चाहिए, यह सब concept जो है, वो hard के लिए है, और soft के लिए क्या concept है, soft के लिए generally negative charge जादा होना चाहिए, size काफी जादा होना चाहिए, ठीक है, अ property होती है, तो जो यह वाला आपका positive center बनेगा, this is soft center, यहां का जो बनेगा, this is hard center, तो जब ग्रिगनाड रिजिंट आपका attack करता है, generally यह आपका hard center पर attack करता है, लेकिन अगर हम copper यूज कर दें, copper के present में अगर ग्रिगनाड रिजिंट यूज करते हैं, तो copper जो है वो, इसको soft कर देता है, उस case में ग्रिगनाड रिजिंट के वल 1,4 addition देता है, यह बात इतनी मैंने बताई क्योंकि मुझको इसके बारे में बताना है, मुझे आपको alkyl copper lithium के बारे में बताना है, क्योंकि यह नहीं पढ़ा है आप लोगोंने, बट ग्रिगनाड रिजिंट कभी पढ़ा होगा, दोनों ही रिजिंट लगबख सेम होते हैं, दोनों का activity सेन तरीके से होता है, reaction से मेकानिजन के थ्रू होता है, इसे लिए हमने इतना comparatively आपको बताया, अब देखिए, इसको हम कहते है गिलमान रिजिंट, मैंने कहा था कि केमिस्ट्री में हम लोगों को रिजिंट और उनकी काम को बहुत पढ़ना पड़ता है, तो यह जो गिलमान रिजिंट होता है, वो अलकाईल पॉपर लीधियम होता है, और यह काफी soft रिजिंट होता है, यह कभी 1-2 एडिशन नहीं दे है, यह बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है, जो मैंने अभी बताया, कि जो गिलमान रिजिंट है, यह हमेशा 1-4 पोजिशन पे ही अटाइक करता है, 1-2 पे तो करता ही नहीं है, ठीक है, तो इतना समझाने का मतलब यह था कि यह जो पी आप देख रहे हो, यह पी देखे, जैसे हम लोग दिगनार डेजिंग यूज़ करते हैं, तो इस तरीके से यूज़ करते हैं, तो इसमें आपका फिनाइल है, पी एज़ जो है, वो आपका अलकाइल ग्रूप है, ठीक है, और एडिशन क्या करेगा, 1-4 एडिशन करेगा, तो इधर गया यह आपका, यह यह य और यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज जन्रेट होगा, इस जिगर पर आपका पी एज अटाइक करेगा, कैसे होता है, तो देखिए, तो यहाँ आपका पी एज अटाइक कर दिया, ठीक है, और यह इस तरीके से है, क्यों कहा जाता है, 1-4, बिकॉज ऑक्सिजन से कांटि तो आप 1-2-3-4 हो जाएगा वो, ठीक है, और मान लेते हैं, यह अबव दे प्लेन अटाइक किया, ठीक है, यह अबव दे प्लेन अटाइक किया, तो नेक्स स्टेप में क्या होगा, नेक्स स्टेप में फिर हमारा दिख रहा है, पी एज एस एज एज यह यह S-E-P-E-H अटाइक करेगा, है ना, तो कैसे, क्या होगा, यह देखे, यह आपका, यह पी एज है, और यहाँ आपका S-E-P-E-H अटाइक कर लिया, समझ में आ रहा है, सबको बिलकुल, बहुत इजी है, कुछ इसमें कुछ कठिन नहीं है, और फिर देखिए कि अब ने पहले से कौई S-T-E-H अटाइक लौर घ्रूप पे कर आया, तो जब आपका S-E-P-E-H आयागा, वो आपका ABOV the group चलाएगा, मतलब कि जो बनें गई वो कैया बनेंगे, ट्रांस बनेंगे, तो अगर यह इस तरीके से हैellen, next step में हमारा H-2 O2 है, आप जानते ही है कि H-2 O2 ह तो क्या होगा सिननक्साइट बनेगा यह अबव दी प्लेन है तो यहां का जो हैद्रोजन है वो भी अबव दी फ्लेन होगा यह दोनों निकलेंगे यहां से और आपका यह देखिए प्रोडक्ट बन गया समझ में आया की नहीं आया अब आप लोग बोलिए देखें ये गिलमान रेजेंट नया पढ़ाया है आपको हो सकता है पोट सेमेस्टर की सेलिबस में आपके हो ये रेजेंट रेजेंट पढ़ोगे तो उसमें इस तरीकी की बहुत सारी रेजेंट है और कौन क्या काम करता है सब specific होते हैं अपने work के लिए बोलिए समझ में आ गया इसका mechanism कैसे कैसे सारे problems लगे हैं ठीक है अपने से भी हम कहेंगे आप लोग book में या net के through जैसे गिलमान रिजिंट मैंने बता दिया थोड़ा इसके बारे में और ग्रिगनाड आप लोगे ने पढ़ा है तो ग्रिगनाड की तरह ही बिलकुल गिलमान रिजिंट होता है ठीक है और बस इसमें यही एक बात है कि यह आपका 1,4 addition जब भी इस तरह की structure होगा alpha, beta, unsaturated ketone तो यह आपका 4th position 1,1,2,3,4 4th position पे 1,4 position 5th position पे attack होता है अगर यहाँ यह ना होता इसके बदले अगर acid यूज कर लेते तो यहाँ पे आपका OH बन जाता और यहाँ आपका pH लगा होता ठीक है अब जब बता ही रहें तो एक और चीज बता देते हैं कि जो आपका यह गिलमान रिजिंट है वो विनाईल सब्स्टूशन भी कर देता है अभी बताती हूँ मैं इसको रब करने जा रहे हूँ अब मुझे जितना आयाद आ रहा है वो बता दे रहे हूँ जलमान रिजिंट के बारे में फोड़ा सा यह भी यह बहुत important है जैसे हम लोग ने पढ़ा है कि अगर जिसे कहीं पर हम लोग ने पढ़ा है यह देखिए यह क्या है यह अलाईल है अगर हमें इसका सब्स्टूशन कराना है OET से कराना है सब्स्टूशन तो यह अराम से हो जाएगा इधर आएगा और यह BR निकल जाएगा और यहां आपका OET लग गया है ना यह तो हम लोग ने पढ़ाया है क्यों क्योंकि यह अलाईल का जो यहां पर कटायन बनेगा वो बहुत स्टेबल होता है लेकिन कभी क्या आपने देखा है कि इस टाइप का अगर हो तो यह आपका सब्सेशन दे पाएगा इसको हम विनाईल कहेंगे क्योंकि डबल बॉंड से ही आपका हैलोजन लगा हुआ है इस केस में ऐसा नहीं होगा कि यह निकलेगा और यहां प्लस चार्ज जनरेट हो जाएगा ना इस इस नोट पॉसिबल लेकिन जो गिलमान रेजन्ट है आपका वो आपका विनाईल सब्सेशन देता है इस जगह पर अगर हम CS3 twice copper lithium यूज कर दें तो BR के जगह आपका CS3 लग जाएगा ठीक है तो यह गिलमान रेजन्ट की खासियत है यह विनाईल सब्सेशन भी देता है और यह 1,4 एडिशन देता है ठीक है और भी बहुत है बढ़ जो बहुत important था वो यही था मैंने इतना बता दिया अच्छा एक बाद बताईए आप लोगोंने metal carbonals पढ़ा हुआ है ना metal carbonals मैंने पढ़ाया है ना आप लोगों को हलो answer दीजी भाई अच्छा एक बाद दीजी बहुत है हलो metal carbonals पढ़ाया अब लोगोंने बोलिये अब आज नहीं आ रही मुझे metal clusters है ना inorganic में आपके chapter एक को तर्मिट को आपके को झौए ना नहीं सो बथले को आपके लोगों फलो लूख को सब मुझेसान आपके, लोका है को लोगों आपके देखो भाई एक तो इन अउगनी हमारा स्पेशलाइजेशन नहीं है तो हम उतना ही इन अउगनी पढ़ते या पढ़ाते हैं जितना ची थोड़ा नेट में आता है ठीक है तो हम थोड़ा सा उसके बारे में आपको बता दे रहे हैं ये कार्बोनिल्स को जानते हैं ना सी ओ सी ट्रिपल बॉन्ड ओ और मेटल कार्बोनिल के कॉंपलेक्सेश भी होते हैं होते हैं ना इस तरीके से ओक्टा हैड़ल कॉंपलेक्सेश मुझे याद नहीं है कि मुझे लग रहा है मेटल क्रॉशर है कि मेटल कारबोनील साइ डोन रिमेंबर आपको इसे इसमें कुछ पार्ट हैं जो कि नेट में बहुत आते हैं बहुत से बच्चों ने मुझे इस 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 रिशेट इस क्वेश्चन भी बहुत चारे पूछे हैं तो इसलिए मैंने सोचा कि इसका एक class ले लेते हैं थोड़ा सा, कुछ problem solve करवा देते हैं Organic का most part मैंने आप लोगों को बता दिया है बाकी आप लोग थोड़ा देखें, अच्छा आप लोगों में है ही नहीं है ओके, यह second semester में है, कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हैं थोड़ा सा, यह देख लिए complexes तो, octahedral complexes, यह मैंने खुद यह पढ़ाया है आप लोगों को पढ़ाया है ना, octahedral complexes पढ़ाया है, उसके मैंने isomerism भी बताया है आप लोगों को कि कितने types of बनते हैं, है ना octahedral, tetrahedral complexes साब लोगों ने पढ़ा है, molecular orbital theory जान रहे होंगे कैसे आपका molecules जैसे कि H2, N2, O2, इन सब का कैसे आपका molecular orbitals बनते हैं, ठीक है, मैंने आप लोगों को मुझे याद है जो color transitions होते हैं, middle complexes में, color transitions, मतलब band जो बनता है आपका, वो भी मैंने एक आप बताया है आप लोगों को MOT बना के इस तरीके से उसका, खैर छोड़िए, देखिए, ये मैंने carbonyl के, carbonyl का मैंने molecular orbital diagram बनाया है, सबको समझ में आ रहा है, carbon का क्या होता है, 1s2, 2s2, 2p, 2p, 2 होता है oxygen का 1s2, 2s2, 2p, 4, ठीक है, तो carbon के sp, hybridized हो के, 2, मतलब देखिए, यह देखिए, यहां तो दिखा रहे है न, बस यही चीज़ है, pz orbital और s orbital जो है carbon का, वो 2 hybrid orbital, spz, spz बनाता है, ठीक है, और बचे हुए आपके 2ps, 2py, ठीक है, अब यह जो spz जो बनता है न, तो एक spz में pz का characteristic जादा होता है, एक spz में s का characteristic जादा होता है, देखिए, एक चीज़ ध्यान दीजिए, co जो है, यह दोनों heteroatom है, और इन दोनों में electronegativity का बहुत difference है, carbon electropositive है, oxygen काफी electronegative है, है न, उसी तरीके से oxygen का भी देखिए, oxygen में भी आपका s और p z orbitals जो हैं, वो hybridized होके, 2 spz orbitals बनाते हैं, hybrid orbitals और बचे आपके 2px और 2py, ठीक है, अब एक चीज़ और ध्यान दीजिए, कि हमने जो carbon का लिखा है, थोड़ा उपर लिखा है, sets पूरे, और जो oxygen के लिखे हैं, यह थोड़े से, इनसे energy में down है, क्यों down है, क्योंकि जो oxygen है, वो काफी जादा electronegative है, तो मैंने बताया कि इन दोनों में electronegativity का अंतर है, तो इसलिए इनके energy में भी काफी difference आएंगे, इसलिए देखिए, जो आपके homo molecule होते हैं, जैसे कि hydrogen H2 हो गया, N2O2, यह सब आराम से बन जाते हैं, इसमें कोई non-bonding नहीं होता है, ठीक है, इसमें केवल आपने bonding orbitals पढ़े हैं, और anti-bonding orbitals पढ़े हैं, और उससाब से आप उसका bond order निकाल देते हैं, है न, इस case में देखिए, इस case में एक चीज़ देख लेजिए पहले तो, कि जो एक SPZ orbital जो है oxygen का, वो इतना नीचे है, इतना नीचे है कि इसकी symmetry है, वो carbon वाले से match ही नहीं कर पाती, तो ये क्या है, देखिए, ये चुप चाप, मतलब भाग ही नहीं लिया है, non-bonding मतलब कि वो भाग ही नहीं लिया, समझने आ रहा है आप लोगों को non-bonding में electron, जो non-bonding के electron है, जसके तस पड़े हुए है, ये bonding में इससे भाग नहीं लिया है, क्यों, क्योंकि वो इतना जादा energy इसकी इतनी कम है, कि ये carbon के SPZ orbital से symmetry इसकी match नहीं खा रही, ठीक है, अब देखिए, carbon का जो नीचे वाला है, मतलब थोड़ा जिसकी कम energy है, और oxygen का जो उपर वाला है, ये आपस में mil के orbitals बनाते हैं, bonding करते हैं, sigma 2 बनाया एक, और उसी का एक bonding बनाया, एक anti-bonding बनाया, ठीक है, उसके बाद देखिए, अब देखिए, यही जो condition इसका था, वही condition carbon का, उपर वाले orbital का है, अब ये देखिए, ये इतना जादा उपर में है कि ये इसके साथ symmetry नहीं कर पाया, इसके साथ symmetry किसकी हुई, जो इसकी नीचे वाले orbitals थे, इसलिए ये आपका non-bonding की तरह काम करेगा, ये पार्ट नहीं लिया आपका orbital formation में, तो ये sigma 3 जो है, ये भी non-bonding है, इधर इसका भी आपका एक non-bonding चला गया, बचा आपका pi bonding, pi 3 star, pi 4 star, ठीक है, ये छोड़ दे अगर हम इतना इसको, तो बाकी 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, तो इस तरीके से electron की feelings देखे हिनकी हो गई है, समझने आ रहा है, ऐसे लिखते हैं इसको, के के डैश, सिग्मा 1 nb, 2, सिग्मा 2, 2, pi 1 में 2, pi 2 में 2, और सिग्मा 3 nb में 2, ठीक है, अब ये क्या चीज़ है, कितने electron total हैं आपके, carbon क्या 6 है, oxygen का 8 है, तो कुछ मिला के 14 हुएं, और ये आपका, ये क्या होगा, सिग्मा 1 ns, सिग्मा 1 ns, 2, सिग्मा 1 ns, सिग्मा 1 ns, सिग्मा 2, ठीक है, इसी को हमने यहाँ पे, k, k' लिखाया है, 10 minutes में फिर time खतम हो जाएगा, लग रहा है, थोड़ा ही बताई पाएंगे हम, देखें, इतना समझाने का क्या मतलब था हमको, इस case में देखें, ये जो pi 3 star, pi 4 star आपका है, ये क्या है, ये lowest unoccupied molecular orbital है, इसका anti-bonding orbital है, जो कि आपका, जिसमें electron नहीं है, ठीक है, electron last किसमें गए हैं आपके, non-bonding orbital में गए हैं, मतलब कि ये आपका highest occupied molecular orbital है, हमको mainly यहाँ आना है, ये बताना है आपको, metal और कार्बोनील की जो bonding होती है, वो कैसी होती है, और क्या होता है उसमें, ठीक है, उसमें आपका electron bonding होती है, कार्बोनील का जो filled orbital है, वो आपका metal से bonding करता है, इसको मैं रब कर दूँ, आपको ने देख लिया, समझ लिया इसको, ये वैसे कभी पूछे कर नहीं कार्बोनील का ऐसे बनाने के लिए, लेकिन थोड़ा सा अगर दिमाग में रहेगा, feeling इसकी थोड़ी याद रहती है, मतलब ये आपको mainly ये last वाले याद होने चाहिए, कि जो कार्बोनील है, उसका anti-orbital खाली होता है, और sigma non-bonding जो सबसे जादा है, वो भरा हुआ होता है, अगर हम यही no की बात करें, no का क्या हो जाएगा, 15 हो जाएगा, no की अगर बात करें तो ऐसा ही कुछ no का भी बनता है, लेकिन no के case में एक electron जो है, वो anti-bonding में present होता है, इसलिए no plus is more stable than no, क्यों? क्योंकि no plus वाले case में वो अपना ये anti-bonding वाला जो electron है, जो energy increase किये रहता है, वो निकाल देता है, बात समझ में आ रही है, no plus जो आपका है, that is more stable than no, ठीक है, तो no का भी ऐसा ही बनता है, देखें, इस दिमाग में इतना होना चाहिए कि कार्बोनिल का anti-bonding खाली होता है, और नैट्रोसिल का जो anti-bonding है, वो एक भरा होता है, वही आपका no plus जो होता है, उसमें खाली हो जाता है, तो co का क्योंकि highest occupied bornecular orbital जो है, देखें, ये आपका metal है, और ये आपका कार्बोनिल है, कार्बन का जो sigma 3 nb था, उसका जो दो electron था, वो metal को देके उसके साथ क्या करेगा, bonding करेगा, ठीक है, mc bond form हो गया, और metal का कौन सा, ये हम transition metals की बात कर रहे हैं, ठीक है, transition metals की बात कर रहे हैं, इसमें हम, transition metals का जो outermost orbital होता है, वो क्या होता है, ऐसा ही कुछ होता है, अगर ये 3D है तो 4s, 4p, इसमें की, ये आपके empty होते हैं, मतलब हम hybridized metal orbitals की बात कर रहे हैं, transition metals की बात कर रहे हैं, ये आपका outer metal, outer जो होता है, N-1D, N-S और N-P, यहीं आपका hybridization में भी भाग लेता है, जो आपके octahedral complexes बनते हैं, देखिए, उनका भी hybridization होता है, होता है की नहीं, उसमें भी हम देखते हैं की sp3d है, की d2 sp3 है, ठीक है, तो ये आपका metal जो है, ये भी आपके hybridized होते हैं, तो जो ये empty orbitals हैं metal के, उसके साथ carbonil अपना non-bonding के जो electron है, वो उसके hybridized orbitals से electron देके bonding बनाता है, और metal जो आपका है, transition metal, उसके कुछ, जैसे की ये n-1 जो d वाला है, non-bonding हो जाता है, देखिए, क्या है इसमें, जो transition metal है, ये इसके कुछ orbitals तो hybridized होते हैं, और वो bonding में participate करते हैं, और इसमें भी कुछ जो आपके रहते हैं, वो as a non-bonding रहते हैं, ठीक है, तो metal क्या करता है, जो इसका non-bonding electron होता है, d orbital के जो non-bonding electron होते हैं, वो वापस से carbon को दे देता है, और carbon का जो anti-bonding orbital है, वो उसको accept करता है, मेरी बात समझ में आ रही है, मैं क्या बताना चाहा रही हूँ आप लोगों को, यह सी थोड़ा सो समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि उसी के बाद हम बता सकते हैं, transition metal atom in metal carbonyl has filled non-bonding, देखे, transition metal जो है आपका, उसके पास कुछ, मतलब unfilled है, unfilled बाने नहीं भरे हुए, जैसे कि यह वाले हैं, खाली होते हैं यह लगभग, ठीक है, जो unfilled वाले हैं, वो carbonyl से electron लेके bonding बनाएं, metal carbonyl bond बनाया, ठीक है, और जो d orbitals के भरे हुए non-bonding d orbitals हैं, वो क्या करता है, वो वापस से carbon को अपना electron दे देता है, और इस phenomena को हम कहते हैं, pi back bonding, तो जो transition metal का filled non-orbital, non-bonding d orbital है, वो आपका carbon के anti-bonding molecular orbitals में अपना electron दे देता है, ठीक है, और इस case को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं, pi back bonding, तो इससे ये भी होता है, कि जो m है, ये जो m-c bond का strength है, m-c bond का जो strength है, वो काफी ज़्यादा बढ़ जाता है, increases, समझ रहें हैं, आपी जो lane dren की प्रक्रिया है, मने carbonil ने अपना electron metal को दिया, फिर metal के जो भरे हुए unused electrons थे, वो उसने carbonil के empty, anti-bonding orbitals, जिसकी energy बहुत कम है, क्या कहा जाता है, lowest unoccupied molecular orbital कहा जाता है, lumo कहा जाता है, उसमें electron transfer कर देता है, तो m-c की bond strength है, वो काफी बढ़ जाती है, electron के lane dren से, bond strength क्या होता है, बढ़ जाता है, अब देखें, कार्बोनील पे क्या effect पढ़ता है, कार्बोनील पे क्या effect पढ़ता है, आप ही सोचिए, जो मैंने वहाँ बनाया था, kk' था, 1s2, सुरी, sigma 1s2, sigma 1s, star 2 था, फिर, क्या था, sigma 1nb, 2 electron थे, sigma 2 में 2 electron थे, फिर, pi 1 में 2 थे, और pi 2 में 2 थे, यही था ना, और एक और था, sigma 3nb, 2, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 0, 3, 4, अगर इसका bond order हम निकालेंगे, bond order निकालने आता है आप लोग को, bond order का formula होता है, bonding molecular orbitals में जितने electron हैं, माइनर, anti bonding में, ठीक है, तो bonding में वाला देखिए, 2, इसको नहीं गिनेंगे, इसको भी नहीं गिनेंगे, ठीक है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 है और anti-bonding में केवल 2 है तो bonding electron minus anti-bonding electron बटे 2 3 आएगा तो CO का जो bond order है वो देखें bond order is directly